अब Bobby Deol Emraan Hashmi आमने सामने हैं, दोनों में से कौन बड़ा विलन है ये साउथ के आने वाले पिक्चर में पता चलेगा, क्योंकि दोनों लोग ताल ठोक कर तैयार हो गए हैं और ये साबित करने के लिए कि सबसे बड़ा विलन है कौन। तो क्या है पूरी खबर अपने इस वीडियो में बताऊंगा। मैं हूं Randhir Sengar और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों के साथ, सगे संबंधी और रिलेटिव के साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करते रहें। आपका कमेंट बहुत वैल्यूएबल होता है। मैं हमेशा कहता हूं कि जब भी मौका मिलता है आपके हर सवाल का जवाब जरूर देता हूं। और बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आपके भाई के वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और जब भी मैं ऐसा वीडियो बनाऊं तो ज़रूर आपको मिल जाए। तो चलिए देर नहीं करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि संजय दत्त बहुत पहले से साउथ के पिक्चरों में मोस्ट बड़े बड़े जो खूंखार विलेन होते हैं उसके रोल करते आ रहे थे, लेकिन उनके सामने अब आकर खड़ा हो गए हैं Bobby Deol. क्योंकि Bobby Deol जब से एनिमल उनकी हिट हुई है, और अब उसके बारे में मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहता कि पंद्रह मिनट के रोल में क्या क्या किया, मतलब जब से एनिमल हिट हुई है Bobby Deol का जो कैरेक्टर है बहुत अप्रिसिएट किया गया, तब से उनके पास पॉजिटिव रोल को तो छोड़ दीजिए, केवल निगेटिव के बड़े बड़े रोल इतने उनके पाइपलाइन में उनके सामने खड़े हो गए बड़े बड़े मेकर्स के, जिसमें आप YRF तक शामिल हो गया, जो मैंने पहले भी वीडियो बनाया कि आलिया भट्ट के साथ भी वो आ रहे हैं, जो YRF जो है यशराज पिक्चर का जो मूवी है उसके मतलब आलिया भट्ट के अपोजिट में मेन खूंखार विलन का रोल भी कर रहे हैं। इसके साथ आप जाइए Kanguwa है, उसके अलावा हरी हरी हरा वीरा माजू, ये भी एक पिक्चर है पवन कल्याण का। तो आप देखने जाएंगे तो काफ़ी पिक्चरें उनके पाइपलाइन में है, लेकिन अब उनकी जो पिक्चर आ रही है अब उसमें एक नया बात यह बता दूं कि जो NBK, जो मैंने पहले भी बताया कि NBK 109 जो कि नंदामूरी बालाकृष्णन की मूवी है, जिसमें Bobby Deol एक बहुत खतरनाक विलेन का रोल कर रहे हैं, ये भी ऐतिहासिक पिक्चर है। तो अब इस मूवी की जो रिलीज डेट है वो रिलीज डेट दिसंबर में उसके मेकर लोगों ने बोला था कि दिसंबर में रिलीज होगा। पहले इसका अपडेट नहीं आ रहा था, तो डेट करते करते अभी इसको दिसंबर में रिलीज करने के लिए इसके मेकर्स बोल रहे हैं कि रिलीज हो जाएगी। अब उसी के साथ आप देखेंगे तो पवन कल्याण की एक मूवी आ रही है ओजी। ओजी में मेन जो विलेन का रोल कर रहे हैं वो Emraan Hashmi. आपने Emraan Hashmi को देखा होगा कि अभी टाइगर 3 आई थी, उसमें उन्होंने विलेन का रोल किया था, उनके काम को भी काफ़ी अप्रिशिएट किया गया था। तो ये देखा जाए तो साउथ के जो सीने स्क्रीन है उसमें Emraan Hashmi की एंट्री होने जा रही है ओजी के साथ, जो कि वो भी आप बोल सकते हैं पवन कल्याण की मूवी है, जो ऑलरेडी एक जो बॉबी पाजी हैं वो मूवी कर रहे हैं उनके साथ, वो भी उसमें मेन विलेन है।
तो उसके छोटे छोटे क्लिप भी आ गए हैं, teaser भी आ गया उसका पवन कल्याण की इस मूवी का। तो अब ये ओजी जो जो उनकी मूवी है वो करीब करीब बताया जा रहा है सितंबर में रिलीज होगी। तो सितंबर के साथ दोनों पिक्चरों का क्लैश होने जा रहा है अक्टूबर नवंबर दिसंबर में। तो चार महीने के अंदर अब देखते हैं कब क्लैश होने वाला है, तो दोनों पिक्चरें रिलीज होने वाली है। अब दोनों में से किसके काम को ज़्यादा अप्रिसिएशन मिलेगा एज ए विलन, वो देखने वाली बात होगी। क्योंकि इसके पहले Bobby Deol का अभी भी साउथ में कोई ऐसा बड़ा भी जो Kanguwa है रिलीज होके आई नहीं है जिसको दर्शक देख के और बता सके कि हाँ कि Bobby Deol ने इस मूवी में बहुत बड़ा मतलब रोल किया है, उनका काम बहुत अच्छा है। क्योंकि कैनी एनिमल अभी आई है, वो भी साउथ की नहीं हिंदी पिक्चर है। संजय दत्त ने अपने को साबित कर दिया है, काफ़ी पिक्चरों में सलार आई थी, केजीएफ भी आया था, केजीएफ पार्ट टू, उसमें भी उन्होंने एक मुख्य विलन का किरदार किया था। तो संजय दत्त अपने को साबित कर चुके हैं कई पिक्चरों में। अब Bobby Deol की बारी है। तो Bobby Deol के मूवी तो काफ़ी रिलीज हो रही है जिसमें वो मेन विलन का तीन पिक्चर है पाइपलाइन में है, साउथ की पिक्चर की बात कर रहा हूँ। अब Emraan Hashmi की भी एंट्री हो गई है। तो अब बॉलीवुड से देखा जाए तो तीन जो मतलब स्टार हैं वो लोग साउथ में विलेन का रोल करने जा रहे हैं, और इन तीनों में अब कौन सबसे बड़ा विलेन होगा वो पिक्चर रिलीज होगी, उसके बाद ही पता चलेगा कि कौन कितने पानी में है, या दर्शकों का प्यार सबसे ज़्यादा किसको मिल रहा है, या कौन जो दर्शकों को अपना ध्यान खींचने में ज़्यादा वो बोल सकते हैं कि सफल हो रहा है। तो ये जब पिक्चर तीनों आएगी तब पता चलेगा। इसलिए अभी तो हम इंतज़ार कर सकते हैं, हमारे पास कोई और चारा तो है नहीं। तो देखते हैं जब सितंबर और दिसंबर के अंदर में ये पिक्चरें रिलीज होगी तो कौन बाजी मारता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।